हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम जो BA second year library science का जो डेटाबेसेस पढ़ रहे थे, जिसमें हम डेटाबेस का क्या-क्या उपयोग है, यूजेस ऑफ डेटाबेस के ऊपर चर्चा करेंगे। डेटाबेस हम सामान्य जीवन की बात करें तो सामान्य जीवन में हम जैसे आ, कोई किताब है या कोई संग्रह है किसी भी प्रकार का, घर पे हम किसी भी चीज़ का संग्रह करते हैं एक जैसी वस्तुओं का, किसी भी चीज़ का हम वर्गीकरण करते हैं, तो वो एक फिजिकल डेटाबेस है। वह उनकी एक अधिकतम उपलब्धता है किसी भी विषय वस्तु की। एक किताब के अंदर जितने भी पार्ट होते हैं वह एक, वो भी एक फिजिकल या भौतिक डेटाबेस होता है। अब जब हम डेटाबेस का की बात हम इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और कम्युनिकेशन में करते हैं तो वर्तमान समय में जो कि एक आईसी आईसीटी का समय है, इस समय में जितने भी कार्यक्रम होते हैं, जितने भी काम होते हैं, जितना भी हम मोबाइल के या फिर कंप्यूटर के द्वारा चीज़ों को देखते हैं, करते हैं, हर चीज़ आज कहीं ना कहीं डेटाबेस से जुड़ी हुई है। आज हम इंटरनेट पर कोई चीज़ सर्च करते हैं तो पूरी लिस्ट तैयार हो जाती है, तो वो भी अपने आप में एक डेटाबेस है। एक आ, हम अपने घरेलू जीवन में कोई भी चीज़ हम इकट्ठी करते हैं वो भी एक डेटाबेस तैयार हो जाता है। और डेटाबेस का जो प्रमुख उद्देश्य होता है वह जो ज्ञान होता है उस ज्ञान का सृजन और उस ज्ञान का संगठन होता है, और उस ज्ञान को भविष्य के लिए बचा के रखना, उसको संग्रहित करना, उसको सेव करके रखना, यही डेटाबेस का मुख्य उद्देश्य होता है। अपनी घरेलू आवश्यकताओं को पूरा करने के साथ-साथ जो तेज़ी से जो अंतर्राष्ट्रीय सूचना का जो सिस्टम फैल रहा है, आज जो सूचना बाजार इतना बढ़ गया है, ऐसी स्थिति में डेटाबेस का जो उपयोग है वह और उसका जो महत्व है वो बहुत अधिक बढ़ जाता है। आज देश में स्वदेशी सूचना उद्योग के विकास को जोरदार बढ़ावा दिया जा रहा है। मतलब जो स्वदेशी इंफॉर्मेशन, जो लोकल इंफॉर्मेशन है, उसको जोरदार बढ़ावा दिया जा रहा है। भारत में विज्ञान, टेक्नोलॉजी, औषधि विज्ञान देख लो, कला, संस्कृति, वस्तुशिल्प, मानवीय क्षेत्र, सामाजिक क्षेत्र आदि क्षेत्रों में अनेक विस्तृत ज्ञान उपलब्ध है। प्रकाशन उद्योग, संगीत एवं फिल्म उद्योग, प्रसारण माध्यम और कंप्यूटर पर आधारित मनोरंजन जैसे उभरते उद्योग इन क्षेत्रों से सूचना उपलब्ध कराने की विशिष्ट आवश्यकताओं पर ध्यान केंद्रित कर रहे हैं। तो डेटाबेस का जो उपयोग है आज जीवन के प्रत्येक पहलू, चाहे वो सामाजिक हो, सांस्कृतिक हो, राजनीतिक हो, आर्थिक हो, मनोरंजनात्मक हो, किसी प्रकार का भी हो, उसमें कहीं न कहीं डाटाबेसिस का सिस्टम हमारे जीवन से जुड़ा हुआ है। अब हम पुस्तकालय एवं सूचना विज्ञान के क्षेत्र में इस डाटाबेस डाटाबेस को संदर्भित करते हैं। विभिन्न जो निजी और सार्वजनिक क्षेत्र की जो संस्थाएँ होती है, चाहे वो कोई सा भी संस्थान हो, वो अपनी अपनी सबकी प्रत्येक की डाटाबेस प्रणाली होती है। उनकी एक कार्यशील डाटाबेसिस प्रणाली होती है, जिसके अंतर्गत वो अपने डाटा को स्टोर करते हैं, भविष्य के लिए संरक्षित रखते हैं। जैसा कि विज्ञान और तकनीकी क्षेत्र, सामाजिक, आर्थिक डेटा, कानून, अधिनियम, प्राकृतिक संसाधन, देश में उपलब्ध डेटाबेस जो प्रणाली है या सूचना प्रणाली जो है वह अत्यंत विस्तृत है। हर एक क्षेत्र में कहीं न कहीं डेटा का एक अपने अपने संस्थान की आवश्यकता के अनुरूप उनको सेव किया जाता है, उनको संगठित किया जाता है, उनको आगे के समय के लिए उपयोग के लायक बनाया जाता है, उनको पुनः प्राप्ति के योग्य बनाया जाता है और उनको पुनः प्राप्त प्राप्ति के योग्य बनाने के लिए उनको डेटाबेसिस के रूप में तैयार करना पड़ता है, जिसमें कि उनको संसाधित किए जाए, उनको मैनिपुलेट किए जाए और उनको एडिट किए जाए और उनमें रिप्लेसमेंट किया जाए, कुछ भी करें और उनमें आपस में संबंध स्थापित किया जाए। ये सभी कार्यक्रम इस डेटाबेसिस के उपयोग के अंतर्गत आते हैं। अब जो इंफॉर्मेशन सिस्टम है, सूचना प्रणाली है, इसके अंतर्गत हम जो डेटाबेसिस है वो तीन भागों में, तीन प्रणालियों में बांट सकते हैं, जैसे संदर्भ प्रणाली, तथ्यात्मक प्रणाली, पूर्ण पाठ प्रणाली। संदर्भ यानी रेफरेंस सिस्टम, इस प्रणाली के द्वारा उपयोक्ताओं को उपयुक्त दस्तावेज उपलब्ध कराने के साथ साथ संदर्भित जो दस्तावेज का सारांश भी उपलब्ध कराया जाता है। विभिन्न विषयों में प्रकाशित पत्रिकाएँ और डेटाबेस जैसे कि मेडलाइन, बायोसिस, केमिकल एब्स्ट्रैक्ट तथा क्षेत्रीय डेटाबेस से भी सूचना उपलब्ध करवाई जाती है। जो इंफॉर्मेशन सिस्टम्स हैं, हम पुस्तकालय सूचना विज्ञान के क्षेत्र में इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी की बात करते हैं, तो जो संदर्भ प्रणाली के अंतर्गत विभिन्न जो इंफॉर्मेशन सिस्टम है अंतर्राष्ट्रीय स्तर के, राष्ट्रीय स्तर के, जिसे कि हम मेडलाइन, बायोसिस, केमिकल एब्स्ट्रैक्ट आदि होते हैं, तो ये सभी संस्थान एक रेफरेंस प्रणाली उपलब्ध करवाते हैं, जिससे कि उन संस्थानों के, उन दस्तावेजों के उनके संदर्भित सूचना के साथ साथ में उनका सारांश भी उपलब्ध करवाते हैं। दूसरी है तथ्यात्मक प्रणाली। जैसे सर्वेक्षण और जो प्रेक्षण और जो परीक्षण से प्राप्त जो डेटा की सूचना होती है, वह सभी तथ्यात्मक तथ्यात्मक प्रणाली के अंतर्गत आती है। विभिन्न जो रिसर्च होते हैं, संसा अनुसंधान होते हैं, उनमें तो जो भी जो सर्वेक्षण, जो सामाजिक सर्वेक्षण होते हैं या जो पर प्रेक्षण यानी प्रयोग होते हैं या कोई परीक्षण होते हैं, तो उनके संदर्भित जो सूचना होती है तथ्यात्मक यानी ऑब्जेक्टिव सूचना उपलब्ध कराई जाती है। उसका गुणात्मक महत्व कम होकर तथ्यात्मक महत्व ज़्यादा होता है। आंकड़ों के रूप में सूचना उपलब्ध कराई जाती है, जिसे हम तथ्यात्मक प्रणाली कहते हैं। तीसरी है पूर्ण पाठ प्रणाली। पूर्ण पाठ प्रणाली के अंतर्गत जो डेटाबेसेस तैयार किए जाते हैं, वह इस प्रणाली में पत्र पत्रिकाएँ, पुस्तकें आदि जो होती है और जो संस्थान की जो संपूर्ण सामग्री होती है उसका पूर्ण पाठ यानी फुल टेक्स्ट, पूरा प्रलेख उसी फॉर्मेट में इलेक्ट्रॉनिक माध्यम में उपलब्ध करवाना, उसमें कोई काट छाट नहीं करना। जैसा प्रलेख है उसको डिजिटाइज करके उसको डिजिटाइज करके उसको वैसा का वैसा जो यूज़र्स हैं उनको उपलब्ध करवाना, यह पूर्ण पाठ प्रणाली होती है। भारत में जैसे बहुत सारे ऐसे बहुत सारे संस्थान हैं, बहुमूल्य संसाधन है, जैसे कि जो संस्थाएँ हैं जैसे राष्ट्रीय अभिलेखागार है, राष्ट्रीय संग्रहालय है, राष्ट्रीय पुस्तकालय है, इंदिरा गांधी राष्ट्रीय कला केंद्र है, राष्ट्रीय सामाजिक विज्ञान प्रलेखन केंद्र है, उद्योग कृषि समाज कल्याण सांस्कृतिक सूचना आदि से संबंधित संस्थाएँ हैं, इंफॉर्मेशन लाइब्रेरी नेटवर्क है, विभिन्न संस्थान जैसे Indian association of library Indian library association है, साइंटिफिक एसोसिएशन सेंटर है, निस्केयर है। तो ये सभी संस्था हैं जिसमें कि सूचना के डेटाबेसिस होते हैं और सूचना के डेटाबेसिस तैयार किए जाते हैं। भारत में विज्ञान और प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में डेटा और सूचनाओं को एकत्रित करने, व्यवस्थित करने तथा भंडारित करने में जो प्रमुख संस्थाएँ हैं, संलग्न हैं, उनके ऊपर हम बात करते हैं। जैसे वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान विभाग, Indian Council of Scientific and Industrial Research, वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान परिषद, विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग, परमाणु ऊर्जा विभाग, पर्यावरण विभाग, कृषि अनुसंधान परिषद, भारतीय आयुर्विज्ञान अनुसंधान परिषद, राष्ट्रीय सूचना केंद्र, सूचना नेटवर्क, ये सभी जो संस्थान हैं वह अपने अपने विषय के संबंध में डेटाबेसिस तैयार करते हैं और उन डेटाबेसिस को पुनर्प्राप्ति योग्य बनाते हैं।
भारत में जैसे इंफॉर्मेशन सिस्टम है जैसे Del net, Bombay net, Calcutta library net, Ahmedabad library net, information library net, biotechnology information system network आदि, ये जो संस्थान है ये संबंधित उस विषय से जुड़ी हुई सूचनाएँ आपस में स्वयं इकट्ठी करके डेटाबेसेस तैयार करते हैं और एक नेटवर्क स्थापित करके सूचना को एक स्थान से दूसरे स्थान पर पहुंचाते हैं। तो इस प्रकार जो डेटाबेसिस है इनका उपयोग विभिन्न संस्थानों में होता है। वह संस्थान इसको एक संयोजन के रूप में तैयार करते हैं, एक संगठन के रूप में तैयार करते हैं, भविष्य के लिए उसको संग्रहित करते हैं और उस ज्ञान को आगे बढ़ाने में जो डेटाबेसिस हैं वह अपना महत्वपूर्ण रोल अदा करते हैं।